Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वैकेंसीज़ के बारे में और ये जो वैकेंसी है आपकी Rashtriya Raksha University की तरफ से निकाली गई हैं और यहाँ पर जो जॉब का टाइटल रहने वाला है वो है आपका साइंटिफिक असिस्टेंट। तो क्या इसकी डिटेलिंग है, किस तरह से फॉर्म को अप्लाई करना है, क्या इसकी लास्ट डेट है, ये सारी ही इन्फॉर्मेशन हम देख लेते हैं और जल्दी से यहाँ पर पहुँच जाते हैं जो इनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है वहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो नोटिफिकेशन है बेसिकली डायरेक्टली यहाँ पर इंटरव्यू होगा और ये वैकेंसीज आपकी Rashtriya Raksha University की तरफ से निकाली गई हैं। इसके अंदर एक आता है school of forensics, risk management and national security, इसके अंडर में ये निकाली गई हैं और ये आपका इंटरव्यू होगा, ये ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है। क्या क्या डिटेलिंग है उसको देख लेते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर जो पोस्ट का टाइटल है वो है आपका साइंटिफिक असिस्टेंट। आपकी जो यहाँ पर रिक्रूटमेंट होगा वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर होगा, ये परमानेंट नहीं है। और जो कॉन्ट्रैक्ट है आपका वो 364 डेज़ का रहने वाला है या फिर इससे कम भी हो सकता है, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 364 डेज़ का कॉन्ट्रैक्ट है और ये कुछ कंडीशंस में आपका कम भी हो सकता है। उसके अलावा यहाँ पर जो आपको स्टाइपेंड या फिर कह सकते हैं रेम्यूनरेशन दिया जाएगा वो रहने वाला है आपका 38,000 जो कि फिक्स है। और जो आपका डेट ऑफ इंटरव्यू है, कब आपका इंटरव्यू होना है, वो है आपका 22 फरवरी। अब यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए एक फॉर्म है, उस फॉर्म को आपको फिल करना है, उसके साथ में आपको अपना रेज्यूमे अटैच करना है। अब यहाँ पर फॉर्म कैसा है वो भी मैं इसके वीडियो में ही बताऊंगी आगे चलकर। तो उस फॉर्म को फिल करने के बाद में रेज्यूमे आप अटैच करेंगे अपना और वो आपको सेंड करना है फिफ्टीन फेब 2022, यानी कि 15 फरवरी इसकी लास्ट डेट है। तो आपको यहाँ पर जो आपका रेज्यूमे का सबमिशन करना है वो आपको फिफ्टीन फेब से पहले पहले कर देना है और ये आपकी Email id दे रखी है, यहाँ पर आपको सेंड करना है। अब इसके बाद में जो भी शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनके रेज्यूमे एंड फॉर्म के बेस पर, उसके बाद में उन कुछ कैंडिडेट्स को जो भी शॉर्टलिस्ट करे जाएंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू जो है आपका ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है, as per the Covid prevailing conditions. ठीक है, तो उसकी जैसे सिचुएशन रहेगी कोविड की, उस अकॉर्डिंग आपका जो इंटरव्यू होगा वो ऑनलाइन या ऑफलाइन कंडक्ट करवाया जाएगा। अब यहाँ पर आगे चलते हैं और इसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको देख लेते हैं। सो, यहाँ पर एजुकेशनल क्राइटेरिया की बात करें तो एजुकेशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है तो 60% मार्क्स होने चाहिए masters degree in forensic science या फिर फिजिकल साइंस, केमिकल साइंस और बायोलॉजिकल साइंस। तो इसमें से अगर किसी में भी आपका मास्टर्स है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपका एक्सपीरियंस भी डिमांड करी गई है, experience in a university forensic science school department of at least 1 year और similar experience in the lab of government, semi government, public, private university और institute for at least 1 year. मतलब कि एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी में या फिर किसी भी आपकी जो गवर्नमेंट लैब्स रहती हैं या फिर प्राइवेट लैब रहती हैं, वो आपका यहाँ पर एक्सपीरियंस काउंट करा जाएगा और 1 ईयर का एक्सपीरियंस की यहाँ पर डिमांड करी गई है। उसके अलावा 60% मार्क्स अगर आपकी बीएससी फोरेंसिक में है, physical sciences, chemical sciences, biological sciences में है और साथ में आपके पास एक्सपीरियंस है with the university of forensic school department of at least 3 years, मतलब कि आपने बैचलर्स फोरेंसिक में कर रखा है और उसके साथ साथ आपके पास अगर 3 इयर्स का एक्सपीरियंस है तो भी आप इन इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, अगर आपका मास्टर्स है तो आपको 1 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, अगर आपका बैचलर्स है तो आपको 3 इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए। तो दोनों में से अगर इस कैटेगरी में आप फॉल करते हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ वाली कैटेगरी में फॉल करते हैं तो भी आप इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशंस हैं, उनको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर मांगा गया है experience of working in the lab, forensic education institution और university, excellent organising skills, systematic methodological comprehensive approach to work, excellent written and verbal communication skills, knowledge of maintaining records of consumables and non-consumables in a lab of forensic educational institution, basic knowledge of computer, having research or publication in national and international journals. तो ये जो आपकी मांगी गई है क्वालिफिकेशन, ये डिज़ायरेबल है, ये कंपलसरी नहीं है, ये डिज़ायरेबल आपकी है। उसके अलावा अगर हम बात करें कि क्या-क्या रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी रहने वाली हैं, तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है, आप इसको एक बार पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या आपको वहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी या फिर क्या आपका वहाँ पर वर्क रहेगा। ठीक है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। आगे चलते हैं और यहाँ पर बेसिकली कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस। तो यहाँ पर जो आपका अपॉइंटमेंट रहेगा, जो अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं इंटरव्यू के बाद में, तो जो आपका अपॉइंटमेंट किया जाएगा वो 31 मार्च से काउंट करा जाएगा। 31 मार्च से आपका फिक्स्ड टर्म का अपॉइंटमेंट रहेगा एंड अंडर एनी कंडीशन ये जो आपका कॉन्ट्रैक्ट रहने वाला है ये ना तो रेन्यू किया जाएगा और ना ही इसको एक्सटेंड किया जाएगा। बेसिकली दोनों का एक ही मतलब है, तो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्सटेंड नहीं किया जाएगा और परमानेंट तो नहीं ही होगा। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर डेट ऑफ एक्सपायरी बेसिकली वही लाइन लिखी हुई है थर्ड पॉइंट में, और यहाँ पर कुछ और भी डिटेलिंग्स है तो आप इसको देख लीजिएगा। बाकी मैं कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर जो आपको फॉर्म फिल करना है तो फॉर्म आपको रक्षा शक्ति यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है वहाँ पर मिल जाएगी। बाकी मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगी, वहाँ से भी आप डायरेक्टली उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो वो जो फॉर्म रहेगा उसको आप दो तरह से फिल कर सकते हैं। या तो आप उसका प्रिंट आउट निकाल कर बाई पेन फिल करिए, दूसरी ऑप्शन है आप उसमें जो कंप्यूटर रहता है, बेसिकली वर्ड फाइल है वो, तो आप उसको कंप्यूटर में ही टाइप करके सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ लिखी हुई है, जो आपका फॉर्म रहेगा उसको फिल करना है और उसके साथ साथ में आपको ब्रीफ प्रोफाइल फॉर्म देना है इंटरव्यू के लिए। बेसिकली वो जो फॉर्म है उसी में है। और यहाँ पर जो फॉर्म रहेगा वो should be neatly and legibly filled और टाइप्ड, मतलब आप उसको फिल भी कर सकते हैं थ्रू पेन या फिर आप उसको टाइप भी कर सकते हैं। कोई भी कंडीशंस में आपका जो फॉर्म है वो एप्लीकेबल रहेगा। अगर आप टाइप कर रहे हैं तो उस कंडीशन में जो आपका फॉन्ट साइज़ रहेगा वो 12 रहेगा और जो फॉन्ट डिज़ाइन रहेगी, बेसिकली जो फॉन्ट रहता है वो गैरामोंड, गैरामोंड आपको यूज़ करना है। तो 12 फॉन्ट साइज़ रहने वाला है और जो डिज़ाइन रहेगी वो आपको गैरामोंड यूज़ करनी है। उसके अलावा यहाँ पर जो आपकी क्वालिफिकेशंस है, एक्सपीरियंस है, वो सारा कुछ देख लेंगे एंड उसके बाद में जो फॉर्म रहेगा उसको केयरफुली आपको फिल करना है एंड then आपको उसमें अटैच करना है आपका रेज्यूमे और उसके बाद में वो आपको मेल कर देना है। ठीक है, अभी कैसे कैसे करना है, मेल आईडी क्या थी वो तो मैंने आई थिंक आपको पहले ही बता दिया था, अभी जब हमने स्टार्ट किया था वीडियो वहाँ पर मैंने बता दिया था। उसके अलावा यहाँ पर अगर आपको ऑफलाइन इंटरव्यू कराया जाएगा तो वहाँ पर आपको बुलाने के लिए कोई भी एडिशनल टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। और यहाँ जिन भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो जाता है तो उनको अगर रहना है, बेसिकली अगर आप जाओगे वहाँ पर तो कहीं ना कहीं तो रहना पड़ेगा, तो कुछ कंडीशंस में candidate has to stay at Raksha Shakti university, जो यूनिवर्सिटी है वहीं पर आपको रहने के लिए हॉस्टल वगैरह प्रोवाइड करवा दिया जाएगा अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो। उसके अलावा यहाँ पर बाकी कुछ और भी पॉइंट्स लिखे हुए हैं तो आप इसको एक बार रीड कर लेंगे। बेसिकली जो इसकी नोटिफिकेशन है वो आपको हमारे टेलीग्राम पर अवेलेबल हो जाएगी। बाकी जो ये वीडियो मैं बना रही हूँ इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको जितनी भी लिंक है, इंपॉर्टेंट लिंक है, कहाँ से अप्लाई करना है, क्या एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक है, वो सारा एक तो टेलीग्राम पर तो अवेलेबल हो ही जाएगा। उसके अलावा टेलीग्राम की जो लिंक है वही लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन भी मिल जाएगी, तो वहाँ से डायरेक्टली आप टेलीग्राम पर स्विच कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर जितनी भी क्वालिफाइड फीमेल्स रहेंगी जो कि रिजर्व कैटेगरी में आते हैं या फिर जो भी रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं और जो क्वालिफाइड फीमेल्स हैं या फिर माइनॉरिटी के कैंडिडेट्स हैं, उनको स्ट्रांगली इनकरेज किया जाएगा, यानी कि उनको थोड़ा सा कह सकते हैं ज़्यादा नोटिस किया जाएगा, उनको ज़्यादा प्रेफरेंस कह सकते हैं थोड़ा सा दिया जाएगा। ठीक है, उसके अलावा कुछ कोविड की गाइडलाइंस इसमें इसी पीडीएफ में अटैच है तो आप उसको देख लीजिएगा। और उसके अलावा जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे, अगर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाता है तो उसके लिए यहाँ पर 21 पॉइंट लिखा हुआ है, candidate has to download the brief profile of the candidate for teaching और non teaching staff for walk in interview for the R R U university. यहाँ पर जो आपका फॉर्म होगा उसको फिल करके ले जाना होगा आपको एंड वो प्रोड्यूस करना होगा आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर, और उसके साथ साथ में जितने भी आपकी डॉक्यूमेंट्स रहेंगे उनकी ट्रू कॉपी आपको वहाँ पर दिखानी पड़ेगी। अब आगे चलते हैं और यहाँ पर देख लेते हैं कि इन फॉर्म के लिए अप्लाई कैसे करना है। सो बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं interested candidates can submit their resume on और before fifteen Feb till thirteen hours to This email ID. तो ये जो ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पे आपको आपका resume along with the application form send करना है। और यहाँ पर जो आपका इंटरव्यू होना है वो ट्वेंटी सेकेंड फरवरी को होगा। रिपोर्टिंग टाइम टेन ए एम रहेगा और इंटरव्यू जो है वो आपका इलेवन ए एम से स्टार्ट होगा। बेसिकली ऑनलाइन है ऑफलाइन है, वो आपको तब इन्फॉर्मेशन हो जाएगी जब आपका शॉर्ट लिस्टिंग हो जाएगी। तो जब भी शॉर्ट लिस्टिंग होगी उसके बाद में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपको जो इंटरव्यू देना है वो ऑनलाइन मोड में होना है या ऑफलाइन मोड में होना है। ठीक है, अब आगे चलते हैं और ये आपकी कुछ बेसिकली कोविड की गाइडलाइंस है, तो आप इसको देख लीजिएगा। जितनी भी इन्फॉर्मेशन है इसके अकॉर्डिंग ही आपको सारा काम वहाँ पर करना होगा। उसके अलावा ये आपका कोविड डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये फॉर्म को भी आपको फिल करके लेके जाना होगा जब भी आप वहाँ पर इंटरव्यू के लिए जाएंगे। ये तो हो गया आपका बेसिक सी इन्फॉर्मेशन। अब हम चलते हैं जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है उस एप्लीकेशन फॉर्म को देख लेते हैं कि वो किस तरह से है और कैसे कैसे उसको फिल करना है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपके सामने एक एप्लीकेशन फॉर्म है रक्षा शक्ति यूनिवर्सिटी का। बेसिकली ये आपका वर्ड फॉर्मेट में है, तो आप इसको टाइप करके भी फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बोला गया है पोस्ट अप्लाइड फॉर, तो पोस्ट जो है वो बेसिकली साइंटिफिक असिस्टेंट की है, तो साइंटिफिक असिस्टेंट आपको यहाँ पर फिल करना है। देन फुल नेम, तो यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना होगा कैपिटल लेटर्स में। देन आपको यहाँ पर अपना एड्रेस लगाना है और इस ब्लॉक में आपको आपकी फ़ोटो पेस्ट करनी होगी। एंड देन यहाँ पर आपको आपकी एज और जो बर्थ डेट है वो सब फिल करना है। यहाँ पर आपको जेंडर डालना है, यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आपको फिल कर देना है। उसके अलावा जो आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर आपको स्पेसिफाई करनी होगी और इसमें से जो भी है वो आपको टिक कर देना होगा। इसके बाद में यहाँ पर आपसे आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछी गई है, तो यहाँ पर आपको आपकी इन्फॉर्मेशन डालनी है, आपके स्कूल टाइम का, आपका ग्रेजुएशन, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन, अगर आपने एमफिल कर रखा है तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। और अगर आप पीएचडी क्वालिफाइड हैं तो वो भी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं और कुछ अदर क्वालिफिकेशन है आपके पास इसके अलावा तो आप वो भी यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर बेसिकली जो आपका यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया था तो यहाँ पर आपको आपके एक्सपीरियंस की भी डिटेलिंग डालनी है, पोस्ट का नाम, नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कब से कब तक आपने किया है और टोटल एक्सपीरियंस आपको ईयर, मंथ और डे में काउंट करके डालना होगा। और वहाँ पर आपको लास्ट टाइम क्या पेमेंट मिला था वो भी यहाँ पर आपको यहाँ पर फिल करना है। ठीक है, इस जगह पर ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पर आपको इसको फिल करना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पर आपके जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टा है या फिर कोई दूसरा है, तो उसकी लिंक यहाँ पर और जो भी आपका अकाउंट की डिटेल्स है वो आपको यहाँ पर फिल करनी पड़ेंगी। और फिर लास्ट में यहाँ पर आपको कर देना है सिग्नेचर। और इसके अलावा कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन है तो उसके लिए आप डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन के लिए एक शीट अटैच कर सकते हैं और रेज्यूमे भी आपको आपकी फोटो कॉपीज़ के साथ में जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी आपका रेज्यूमे भी आप इसमें अटैच करेंगे। सो बेसिकली इस हिसाब से आप अगर इसका एक बार प्रिंट आउट निकाल लें एंड देन आप उसको फिल करें जो सिग्नेचर वगैरह है तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। बाकी अगर आप इन्फॉर्मेशन टाइप करना चाहते हैं तो इन्फॉर्मेशन आप टाइप कर दीजिए, उसके बाद में जहाँ पर सिग्नेचर करना है वहाँ पर आप सिग्नेचर करने के बाद में आपका रेज्यूमे और जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे आप अटैच करके उसकी पीडीएफ बना के आपको वहाँ पर सेंड करना होगा।
ठीक है, फिर यहाँ पर आपको लास्ट में डेट और प्लेस डालना है और फिर यहाँ पर लास्ट में भी आपको सिग्नेचर करना है। अब इसके बाद में यहाँ पर कुछ और भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जैसे कि have you been punished during your service, तो ये आपको बताना पड़ेगा। इज़ एनी केस और इंक्वायरी पेंडिंग है आपके अगेंस्ट, तो वो आपको बताना है येस और नो करके। अगर येस है तो आपको उसकी डिटेलिंग भी यहाँ पर बतानी पड़ेगी। Then whether you were denied NOC by your previous और करंट एम्प्लॉयर, सो इसकी इंफॉर्मेशन देनी है। Then whether you have issued memo show cause warning by your previous और current employer. Then whether any disciplinary proceedings are pending initiated conducted against, तो ये सारे कुछ क्वेश्चंस हैं जिसके आपको यहाँ पर आंसर देने हैं। एंड देन यहाँ पर आपसे ये भी पूछा गया है how you and your performance was assessed by your supervisors in last three years, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देनी है। और फिर यहाँ पर आपसे एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो क्या मिनिमम पीरियड रिक्वायर्ड रहेगा आप उस पोस्ट को ज्वाइन करें, तो यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा कि आपके अपॉइंटमेंट के बाद में कितने कम से कम टाइम में आप अपनी जो भी आपके रिक्रूटमेंट होगा तो उसमें ज्वाइनिंग आप कब तक कर लेंगे, तो वो आपको यहाँ पर डेज़ में बताना पड़ेगा कि कितना टाइम आपको लगेगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस तरह से फिल कर देनी, सारे क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ के देन जो भी आपका एड्रेस वगैरह पूछा गया है उसको आप फिल कर देंगे। बस यहाँ पर ज़्यादा कुछ है नहीं, बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी जो कि आपको बता दिया है मैंने। बहुत सिंपल सा फॉर्म है, आराम से आप इसको फिल कर लीजिएगा। सो उम्मीद करती हूँ आपको सब कुछ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, बट फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, कम से कम एक्सपीरियंस यहाँ पर वन ईयर का अगर अगर आपके पास है, मास्टर्स forensic science में है, तो आप आराम से इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पर जो आपका रेम्यूनरेशन है वो भी काफ़ी अच्छा है, थर्टी एट थाउजेंड मिल रहा है, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। लास्ट डेट फिफ्टीन फरवरी है, तो इस चीज़ का खास ख्याल रखिएगा और टाइमली इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। ठीक है, सो उम्मीद करती हूँ यहाँ तक सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, किस तरह से अप्लाई करना है वो भी समझ में आ गया होगा। बाकी जो पीडीएफ है, इसकी जो नोटिफिकेशन की पीडीएफ है, जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, ये सारी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, at the rate savvy forensics करके है, तो वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। ठीक है, और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक इसकी इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए और जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो लोग इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर पाएँ। ठीक है, उसके अलावा आपको अगर वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन से कुछ हेल्प मिल रही है और इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। और इसी तरह की और सारी इन्फॉर्मेशन और सारी जॉब वैकेंसीज़ के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.